जो है वो सेपरेटली दिया है। Thirteen feet four inch by seven feet कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ डांस वगैरह रहेंगे या छोटी सी फैमिली रहेगी। नमस्कार दोस्तों, D K three D home design में आपका फिर से एक बार स्वागत है। मेरा नाम D K LONKAR है और आज आपके लिए फिर से एक प्लान लाया हूँ thirty two feet by thirty seven feet का। बहुत ही बढ़िया सा, बहुत ही अलग सा प्लान है। नीचे जो है टू बी एच के प्लान है और ऊपर जो है एक टू बी एच के और एक वन आर के है। मतलब ऊपर का प्लान जो है रेंट के हिसाब से है, ऊपर दो फैमिली रेंट के हिसाब से रहेगी। काफ़ी अच्छा और बेहतरीन सा प्लान है। आपको आपके प्लान के लिए इस वीडियो से कुछ ना कुछ तो आइडिया जरूर आएगी, तो लास्ट तक वीडियो के साथ बने रहिए। दोनों प्लान मैं आपको समझाने वाला हूँ, नीचे का ग्राउंड फ्लोर का और फर्स्ट फ्लोर का। डिटेल में पूरा डिटेल डायमेंशन के साथ में समझाने वाला हूँ, तो लास्ट तक वीडियो के साथ बने रहिए। और अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो एक बार लाइक ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि बहुत ही मेहनत से ये वीडियो बनाया गया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो है हमने कॉलम पोजीशन बता दिया है, thirty two feet six inch जो है प्लॉट का फ्रंट है और, और उसके बाद में प्लॉट का लेंथ आपको बता दिया है। और उसके बाद में यहाँ पर आउटर वॉल जो है हम फटाफट से बना लेते हैं। आउटर वॉल जो है हमारी नाइन इंच की रहेगी और thirty two feet six inch by thirty seven feet में ये जो है पूरा पूरा जो है कंस्ट्रक्शन किया गया है। इसके अलावा जो है आपको आजू बाजू में जो है एक्स्ट्रा जगह छोड़ना पड़ेगी वेंटिलेशन के हिसाब से, ठीक है। तो thirty two feet six inch by thirty seven feet में सिर्फ ये कंस्ट्रक्शन किया गया है। इसके अलावा जो है वेंटिलेशन के लिए आपको आजू बाजू में कुछ जगह छोड़ना पड़ेगी। तो पूरा डिटेल मैं आपको समझाने वाला हूँ। आउटर वॉल हमने नौ इंच की फटाफट से बना ली है और इनर वॉल जो है हम चार इंच की बना लेंगे। और इसमें जो है पार्क, कार पार्किंग के लिए भी जगह कहाँ पे है मैं आपको बता देता हूँ पूरा डिटेल डायमेंशन। तो देखिए यहाँ पर ये जो है पूरा पूरा जो हमारा स्ट्रक्चर कंप्लीट हो चुका है, इसके डायमेंशन डाल देते हैं और उसके बाद में इसको स्टार्टिंग से समझ लेते हैं किस टाइप में बनाया है, ठीक है। तो पहले यहाँ पर हम स्टेयरकेस बना लेते हैं और ये स्टेयरकेस का जो पोजीशन है, अगर हम चाहें तो इस साइड से आपने स्टार्ट किया है, अगर आप चाहें तो ये राइट साइड से भी स्टार्ट कर सकते हैं। एक्चुअल में प्लानिंग में जो है वो राइट साइड से स्टार्ट किया था, मतलब यहाँ पर लेफ्ट साइड से, लेकिन ये उल्टा हो गया, ठीक है। अगर क्लॉकवाइज करना है तो क्लॉकवाइज भी कर सकते हैं। यहाँ पर एंटी क्लॉकवाइज आपको स्टेयरकेस नज़र आ रही है, तो वो गलती से एंटी क्लॉकवाइज हो गई है, आप क्लॉकवाइज भी कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये हमारा स्टेयरकेस का ममटी मतलब टावर रहेगा और स्टेयरकेस हमारी अंदर से रहेगी, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर डायमेंशन डाल देते हैं फटाफट से और उसके बाद में प्लानिंग समझ लेते हैं और ऊपर का प्लान भी समझेंगे जो काफ़ी अच्छा और काफ़ी अट्रैक्टिव है, बहुत ही बढ़िया सा प्लान है। तो देखिए डायमेंशन तो हमने डाल दी है, अब फटाफट से समझ लेते हैं ये प्लानिंग किस टाइप में बनाया गया है। फ्रंट साइड जो हमारा है thirty two feet six inch है और यहाँ पर ये आप देख सकते हैं एक रैम्प बताया गया है ऊपर चढ़ने के लिए और, और ये रैम्प को थोड़ा सा हाइट कम कर सकते हैं और यहाँ पर nine feet six inch by sixteen feet five inch का जो पैसेज है वहाँ पर हम कार भी खड़ी कर सकते हैं, ठीक है। मतलब उसको जो है नीचे लेना पड़ेगा, तो यहाँ पर हम कार पार्किंग के लिए ये जगह इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये स्टेयरकेस जो है आप देख सकते हैं, ये स्टेयरकेस जो है हमने बता दी है। स्टेयरकेस जो है तीन फीट तीन इंच जो है इसका विड्थ है स्टेयरकेस का। और उसके बाद में जो लैंडिंग रहेगी वो छः फीट की रहेगी, ठीक है, साढ़े छः फीट की। तो यहाँ पर नौ फीट का गेट लगा सकते हैं और गेट से एंट्री करेंगे। लेफ़्ट साइड में अगर हम देखेंगे तो यहाँ पर छोटा सा गार्डन के लिए पैसे छोड़ा गया है या फिर छोटे छोटे प्लांट्स वगैरह लगा सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये पार्क, कार पार्किंग का एरिया है या फिर वरांडा भी हम इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पर मेन एंट्री है हमारी लिविंग रूम की। यहाँ पर मेन डोर रहेगा। लिविंग रूम से एंट्री करेंगे तो यहाँ पर हमको लिविंग रूम का साइज़ मिलता है seventeen feet eighteen by eleven feet का, मतलब सत्रह फीट आठ इंच बाय ग्यारह फीट का, जो काफ़ी बढ़िया और काफ़ी बड़ा साइज़ है। इसमें भी हमने सोफ़ा सेट किस टाइप में एडजस्टमेंट कर सकते हैं ये भी शॉर्ट में बताने की कोशिश की थी। वैसे तो बहुत सारा पैसेज है और लेकिन इसमें हमारे हिसाब से हम इस्तेमाल कर सकते हैं क्योंकि डोर्स भी काफ़ी ज़्यादा हो गए हैं। यहाँ पर एक छोटा सा पूजा रूम भी एडजस्ट किया है और साढ़े चार फीट बाय तीन फीट का जो है पूजा रूम का साइज़ है, मतलब छोटा सा मंदिर वगैरह हम बना सकते हैं अच्छा सा। और उसके बाद में उसके बाजू में एक आपको एक डोर नज़र आता है। अब ये जो डोर रहेगा यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये जो डोर रहेगा ये हमारे एक बेडरूम का रहेगा, जो फर्स्ट वाली बेडरूम है हमारी, ठीक है। इसका साइज़ जो हमको मिलता है फर्स्ट वाली जो बेडरूम है उसका साढ़े आठ फीट बाय दस फीट का, ठीक है, आठ फीट छः इंच बाय दस फीट का, eight feet six inch by ten feet का जो है हमारा बेडरूम का साइज़ मिलता है। ये फर्स्ट वाला बेडरूम है। और बेड का पोजीशन और वार्डरोब का पोजीशन या फिर ये आपके हिसाब से आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमने बेड का पोजीशन और वार्डरोब का पोजीशन बता दिया है। अगर हम चाहें तो बेड का पोजीशन चेंज भी कर सकते हैं। अब आगे बढ़ते फिर से हमारे लिविंग रूम में एंट्री करते हैं तो यहाँ से लेफ्ट साइड में आपको देख सकता है डाइनिंग का एरिया जो है वो सेपरेटली दिया है। Thirteen feet four inch by seven feet seven feet seven inch का जो है डाइनिंग का एरिया मिलता है। मतलब काफ़ी बड़ा एरिया हमको मिलता है, तेरह फीट चार इंच बाय सात फीट सात इंच का डाइनिंग का एरिया, ठीक है। लिविंग रूम में ही है, लिविंग रूम से डायरेक्टली नज़र आता है। यहाँ पर किचन है हमारा, आप देख सकते हैं किचन का साइज़ जो है आठ फीट दस इंच बाय आठ फीट ग्यारह इंच का, मतलब लगभग नौ फीट बाय नौ फीट का। और इसको वॉश एरिया भी दिया, दिया गया है, आप देख सकते हैं। यहाँ पर एक छोटे से बर्तन वगैरह धोने के लिए जगह दी है। और अगर इस साइड में आपके पास रोड नहीं है लेफ्ट साइड में या फिर जगह नहीं है तो वॉश एरिया को ओपन कर सकते हैं, मतलब ओ टी एस रख सकते हैं वेंटिलेशन के लिए, ठीक है। आगे बढ़ते देखिए हमारा सेकंड वाला जो बेडरूम है, और फर्स्ट वाला तो देख लिया, ये सेकंड वाला बेडरूम है हमारा thirteen feet by eleven feet का इस बेडरूम का साइज़ हमको मिलता है, मतलब तेरह फीट बाय ग्यारह फीट का, जो काफ़ी बढ़िया साइज़ है। अब ये हमारा मास्टर बेडरूम है क्योंकि इसमें एक अटैच टॉयलेट बाथरूम भी दिया गया है जो अंदर से यूज़ होगा, चार फीट बाय सात फीट का इसका साइज़ मिलेगा। मतलब आप देख सकते हैं ये मास्टर बेडरूम है। और एक छोटा वाला बेडरूम था, फर्स्ट वाला जो दिखाया था वो ऐसे गेस्ट रूम भी कर सकते हैं या फिर आपके हिसाब से आप इसे यूज़ कर सकते हैं। फिर से वापस आते हैं हमारे लिविंग हॉल में और यहाँ पर आप देख सकते हैं हम जनरल टॉयलेट बाथरूम की ज़रूरत होती है तो यहाँ पर एक जनरल टॉयलेट बाथरूम भी दिया है, four feet by seven feet का इसका साइज़ हमको मिल रहा है, चार फीट बाय सात फीट का, ठीक है। जनरल टॉयलेट बाथरूम का साइज़ जो है सफिशिएंट है इतना। और उसके बाद में यहाँ पर एक छोटा सा किड्स बेडरूम है, मतलब छोटे बच्चों के लिए नौ फीट बाय सात फीट का, मतलब छोटा सा स्टडी रूम भी इसे कह सकते हैं। तो आप देख सकते हैं इस टाइप में ये जो है हमारा ग्राउंड फ्लोर का प्लान जो है कंप्लीट होता है। अब इसका फर्स्ट फ्लोर का प्लान भी समझेंगे, बहुत ही बढ़िया सा फर्स्ट फ्लोर का प्लान है।
अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो एक बार लाइक ज़रूर कर लीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि बहुत सारे प्लान्स, बहुत सारे डिज़ाइन हमने ऑलरेडी इस चैनल पर अपलोड किए हैं और आने वाले समय में और भी प्लान्स, बहुत सारे डिज़ाइंस इस चैनल पर लाने वाले हैं। अब चलते हैं फर्स्ट फ्लोर पर। देखिए स्टेयरकेस से हमारी एंट्री फर्स्ट फ्लोर पर यहाँ पर इस पोर्च पर होती है। देखिए यहाँ पर जो हमने नीचे जो पार्किंग का एरिया बताया था वहाँ पर होती है, तो उसको डिटेल में समझेंगे। इससे पहले यहाँ पर जो है एक बार स्ट्रक्चर कंप्लीट कर लेते हैं। देखिए यहाँ पर ये जो है हमारी कॉलम पोजीशन रहेंगे, जैसे कि नीचे कॉलम पोजीशन थे वही कॉलम पोजीशन जो हमने ऊपर भी कंटिन्यू किया है, ठीक है। कॉलम का पोजीशन कोई भी चेंज नहीं किया है और चेंज करने की ज़रूरत भी नहीं है। तो आउटर वॉल भी इसमें ऊपर भी हमारी आउटर वॉल जो है नौ इंच की रहेगी और इनर वॉल जो है चार इंच की रहेगी, ठीक है। और आउटर वॉल ज़्यादातर हम नौ इंच की ही लेते हैं, क्योंकि हमारा जो सिक्योरिटी के हिसाब से अगर हम देखेंगे, सेफ्टी के हिसाब से अगर हम देखेंगे तो हमको नौ इंच की जो है आउटर वॉल लेनी ही चाहिए, ठीक है। और अगर चाहे तो अब बड़े-बड़े सिटियों में जो है छः इंच की भी वॉल ले रहे हैं, छः इंच की भी ले सकते हैं, लेकिन उसको मजबूती से तैयार करना पड़ता है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आउटर वॉल हमने नौ इंच की फटाफट से बना ली है और इनर वॉल भी हम चार इंच की बना रहे हैं। इनर वॉल की नौ इंच की कोई भी ज़रूरत नहीं है, चार इंच में आराम से इनर वॉल जो है कंप्लीट कर सकते हैं, ठीक है। इससे हमारा बजट भी थोड़ा कम लगता है, कम बजट में थोड़ा सा काम होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लगभग हमने चार इंच की वॉल जो है वो भी कंप्लीट कर ली है। अब प्लानिंग समझ लेते हैं। वैसे तो आपको पहले ही बताया था हमने thirty two feet six inch by thirty seven feet में ये जो है पूरा पूरा जो है कंस्ट्रक्शन किया गया है। और ये स्टेयरकेस जो है जैसे जैसे नीचे थे सेम ऊपर चल जाएंगे, मतलब कितने भी मंजिल अगर आप बनाएंगे तो यही इसी टाइप में ये स्टेयर जो है कंप्लीट हो जाएगी, एक के ऊपर एक, एक के ऊपर एक, ठीक है। तो कितने भी मंजिल हम ऊपर बना सकते हैं रेंट के हिसाब से। तो देखिए हमारा जो स्ट्रक्चर लगभग कंप्लीट हो चुका है। अब हम फटाफट से इसके डायमेंशन डाल देते हैं और डायमेंशन के बाद हम इसको पूरा डिटेल में समझेंगे कि किस टाइप में ये जो है पूरा पूरा जो है प्लानिंग किया गया है। तो सबसे पहले यहाँ पर हम डायमेंशन डाल देते हैं। तो चलिए यहाँ पर हमने डायमेंशन डाल दिए। देखिए फ्रंट साइड में जो है पोर्च है, जैसे कि नीचे हमने बताया था नौ फीट छः इंच बाय सत्रह फीट दो इंच का जो है हमको पोर्च मिलता है। जैसे नीचे हमारा पार्किंग का एरिया था, ऊपर ये ऊपर जो है हमारा वो पोर्च रहेगा, ठीक है। और लेफ्ट साइड में एक किचन, एक रूम बताया गया है। जैसे ही इस पोर्च से आते हैं हम स्टेयरकेस से, तो लेफ्ट साइड में एक रूम, एक किचन है और इसमें एक अटैच टॉयलेट बाथरूम भी दिया गया है। तो यहाँ पर ये स्टेयरकेस है, पहले स्टेयरकेस को समझ लीजिए, सेम स्टेयरकेस है, नीचे जैसे बताई थी वैसी ही, इसको कोई चेंज नहीं किया गया है। अब आगे बढ़ते हैं, हमको दो डोर नज़र आते हैं क्योंकि दो फैमिली ऊपर रहेगी, एक डोर जो है इस फैमिली में रहेगा। तो एक डोर से यहाँ पर एंट्री करते हैं तो देखिए यहाँ पर एक लिविंग हॉल रहेगा, या फिर इसे रूम भी कर सकते हैं, हॉल की कोई ज़रूरत नहीं क्योंकि एक रूम एक किचन है, मतलब ग्यारह फीट सात इंच बाय नौ फीट पाँच इंच का इस रूम का साइज़ है। और एक रूम एक किचन वन आर के भी इसे कहते हैं शॉर्ट में। तो आठ फीट बाय आठ feet seven inch by sorry आठ फीट सात इंच बाय सात फीट एक इंच का जो हमको किचन मिलता है, ठीक है, eight feet seven inch by seven feet one inch का। तो किचन भी छोटा है और एक उसमें एक रूम भी छोटा है क्योंकि ये रेंट के हिसाब से रहेगा, मतलब अगर स्टूडेंट्स वगैरह रहेंगे या छोटी सी फैमिली रहेगी तो इस यहाँ पर रह सकती है। ये देखिए कॉमन टॉयलेट दिया है, four feet six inch by seven feet one inch का इसका साइज़ है, साढ़े चार फीट बाय सात फीट का। इसमें टॉयलेट भी एडजस्ट हो जाएगा और बाथरूम भी एडजस्ट हो जाएगा, ठीक है। एक छोटी सी फैमिली यहाँ पर रहेगी या फिर स्टूडेंट्स वगैरह भी रह सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में एक टू बी एच के का प्लान है ऊपर, तो यहाँ से एंट्री होती है हॉल में। Seventeen feet three inch by eleven feet का साइज़ मिलता है हमको हॉल का। देखिए सत्रह फीट तीन इंच बाय ग्यारह फीट का मतलब काफ़ी बड़ा हाई हॉल का साइज़ मिलता है। सोफा सेट वगैरह जो किस टाइप में रहेगी ये भी बताइए। यहाँ पर जो है बालकनी भी मिलती है इस हॉल को, इस साइड में तीन फीट की जो है बालकनी मिलेगी। और पूजा रूम जैसे नीचे था सेम ऊपर भी पूजा रूम भी मिल रहा है। उसके बाद में यहाँ पर किचन है नौ फीट सात इंच बाय सॉरी नौ फीट बाय सात फीट का। किचन को भी वॉश एरिया मिलता है राइट साइड में। और उसके बाद में वॉश एरिया का साइज़ तो आपको बता दिया है, तीन फीट वाइड है उसका, तीन फीट विड्थ है। और जैसे कि नीचे जनरल टॉयलेट बाथरूम था सेम ऊपर भी जनरल टॉयलेट बाथरूम ही एडजस्ट किया है four feet by seven feet में। और इधर वाला जो बेडरूम है वो भी एडजस्ट किया है। मतलब आप देख सकते हैं ऊपर जो है रूम की साइज जो है थोड़े छोटे हो गए हैं, लेकिन लेफ्ट साइड में एक रूम एक किचन निकला है सेपरेटली। देखिए यहाँ पर जो बेडरूम है तेरह फीट बाय ग्यारह फीट का है, नीचे भी तेरह फीट बाय ग्यारह फीट का ही था। और इसमें एक अटैच टॉयलेट बाथरूम भी दिया गया है चार फीट बाय सात फीट का। तो कुल मिलाकर आप देख सकते हैं ऊपर जो है हमारा एक वन आर के एक रूम है, एक किचन है, एक रूम एक किचन और एक टू बी एच के प्लान है, ठीक है। मतलब दो फैमिली यहाँ पर ऊपर के मंजिल पर रहेगी किराए के हिसाब से, या फिर फैमिली मेम्बर भी रह सकते हैं, स्टूडेंट वगैरह भी रह सकते हैं, रेंट के हिसाब से भी दे सकते हैं। मतलब आपकी रेंट भी आ जाएगा और ऊपर जो है फैमिली भी रहेगी और आप नीचे आराम से रह सकते हैं, ठीक है। नीचे की प्राइवेसी कोई भी डिस्टर्ब नहीं होती क्योंकि स्टेयर के जो है बाहर से बताए गए। तो ऊपर वाली फैमिली का आना जाना जो रहेगा वो बाहर से रहेगा, वो हमारे नीचे वाली फैमिली को कोई भी डिस्टर्ब नहीं होगा। यहाँ पर बेडरूम है, जैसे नीचे बताया था सेम बेडरूम है, ठीक है। इस बेडरूम को बाहर इस साइड में पोर्शन पर आने के लिए भी एक डोर बताया गया है। तो इस टाइप में ये जो है पूरा पूरा जो है प्लानिंग हमने बनाया है। ये प्लान आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, आपके शेयर से किसी की मदद हो सकती है तो वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए। पहली बार चैनल पर आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। और वीडियो के बारे में, प्लान के बारे में कुछ कहना है, कुछ कमेंट पूछना है तो कमेंट करके ज़रूर पूछिए। तो इस वीडियो को देखने के लिए आपने जो आपका कीमती समय दिया है उसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। तो अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।